Hello dear student, welcome. तो जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट? एजुकेशन, एजुकेशन पॉलिसी। तो एजुकेशन पॉलिसी 1986 में बना, फिर 1992 में भी बना, 2016 में भी बना। तो जो भी सरकार आई है ना, वो हर सरकार एजुकेशन पे बात की, ताकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, राइट? तो एज-, ये क्या था स्लोगन था, राइट? तो एजुकेशन में क्या रिफॉर्म लाया है और गवर्नमेंट ने क्या-क्या योजना बनाया है, स्कीम्स लेके आया बच्चे लोग के लिए, वो हमें डिस्कस करना है। तो इसका इंट्रोडक्शन डाल देने का तुम लोग। एजुकेशन पॉलिसी हर साल में बनते गया, 1986, 1992, फिर 2016 में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी वापस अमेंड हुआ। तो मतलब इंडिया का मेन गोल क्या था? एजुकेशन फॉर ऑल। क्या था? Education for all. जो 5 ईयर का प्लान बनता है ना, उसमें सबसे पहले एजुकेशन पे इंपॉर्टेंस देते हैं, उस पर इतना गवर्नमेंट खर्चा करती है। गाँव खेड़ा स्कूल, कहाँ का गवर्नमेंट स्कूल बना है, क्या रूल्स, और स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला गवर्नमेंट ने कौन सा स्कीम लेके आया था? अभियान, सर्व शिक्षा अभियान। क्या लेके आया था? तो उसको इंग्लिश में बोलते हैं राइट टू एजुकेशन। क्या बोलते हैं? कि कोई भी बच्चा हो उसको एजुकेशन, जैसे बच्चा पैदा होता है उसको माँ का दूध चाहिए, वैसे एजुकेशन भी उसको कंपलसरी देना चाहिए, उसका हक है वो मिलना चाहिए। अगर नहीं मिलता है तो माँ बाप पे केस होएगा, उसको जेल में डाल देंगे, बात खत्म, है ना। तो सबका पढ़ने का हक है। अब बच्चा नहीं पढ़े पढ़े बात की बात, तुम उसको स्कूल भेजो। तो गवर्नमेंट ने फ्री में एक बीएमसी स्कूल खोला ना, गरीब है तो भी क्या हुआ, बीएमसी स्कूल में एक रुपया नहीं लगता है, बच्चा उधर पढ़ता है और पढ़ने वाला बच्चा कहीं भी पढ़ता है। ओके, नेक्स्ट क्या दिया है? National programme for education of girls at elementary level. ये किसके लिए था? गर्ल्स के लिए था। 2003 में आया था। कभी आया था? तो इसका मेन एम क्या था? To provide support for education for under privilege. मतलब हर कोई अमीर थोड़ी रहता है, हर कोई बंगले में थोड़ी रहता है, हर कोई फ्लैट में थोड़ी रहता है। कुछ बच्चे होते हैं जो गरीब होते हैं, उनके पास ना अमाउंट नहीं अवेलेबल रहता है, इतनी फैम-, मतलब फैमिली में फाइनेंशियल कंडीशन पुअर रहता है। तो वैसे गर्ल्स लोग के लिए एक एलिमेंट्री स्कूल खोला गया है, उसको बोलते हैं मॉडल स्कूल। क्या बोलते हैं? हर गांव में देखना मॉडल स्कूल होता है। क्या होता है? मॉडल स्कूल होता है। तो मेरे गांव वाले उसको बोलते हैं मॉडर्न स्कूल। क्या बोलते हैं उसको? <laughs> यूपी वाले रहते हैं ना, तो मॉडर्न स्कूल जाते हैं। कहाँ जाते हैं? मॉडर्न स्कूल। तो हर गाँव के रोड पे रहता है वो स्कूल। तो जो गाँव बड़ा उस गाँव में स्कूल रहेगा, फिर आजू बाजू गाँव के उस बच्चे में आते हैं। फ्री एजुकेशन रहता है, ओके, ताकि ज़्यादा करके गर्ल्स को एजुकेशन मिले होता है। नेक्स्ट से फिर एक कस्तूरबा, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय 2004 में ये लॉन्च हुआ था। 2003 के बाद क्या है? 2004 कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय स्कीम लेके आया था to set up at residential school at elementary level for girls belonging to S C S T O B C. तो ये किसके लिए लेके आया था? लो कास्ट पीपल के लिए, एस सी एस टी और ओ बी सी। इतना याद कर लेना, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्या दिया है, ये वाला बहुत तुमको याद रहेगा बचपन में, national programme of mid day meals in school. Mid day meals in school, जब मैं 8th स्टैंडर्ड में था, सेवन्थ एट, तो ये स्कीम आया था, याद है, राइट? हाँ सही बोला, देखो 2004 दिया है ना, 2003 में तेरे नाम आया था, राइट? 2004 में तो ये वाला स्कीम क्या था मालूम है? स्कूल में चना आएगा, खिचड़ी आएगा, मतलब फिर हम लोग वड़ा पाव लाने छोड़ गए थे, सब स्कूल से दूध मिलता था, राइट राइट, वो तो मेन था, राइट, पर हमारे स्कूल में नहीं आता था। मैं वो, इंग्लिश स्कूल में था। बीएमसी स्कूल वालों को सिर्फ बच्चों को खाली भेज देने का है, बच्चा खा पी के आ जाएगा उधर से, अब पढ़े नहीं पढ़े बात की बात है। तो ये मिड डे स्कूल ताकि बच्चों लोगों को एक न्यूट्रिशन फूड मिले और उसको ताकत है और उसका जहन सब अच्छे से रहे, तो ये भी इंट्रोड्यूस किया था, राइट। ज़्यादा करके किसके लिए? प्राइमरी स्कूल के बच्चे लोग के लिए। फिर राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, माध्यमिक वर्ड है, क्या वर्ड है? तो उसको बोलते हैं सेकेंडरी एजुकेशन। क्या ये? ये 2009 में आता है, राइट। तो उसका मेन क्या था, जो इंप्रूवमेंट है ना एजुकेशन में, एक इंप्रूवमेंट लाना चाहिए ताकि एक अच्छा खासा क्वालिटी एजुकेशन मिलेगा बच्चे लोग को नाइन टेंथ तक, ताकि वो नेक्स्ट लेवल तक जा सके अच्छे से। तो उसके ऊपर फोकस किया। फिर माध्यमिक के बाद क्या आया, फिर एक इंक्लूसिव एजुकेशन, मतलब सबको उन लोगों ने कवर किया फॉर डिसेबल एट सेकेंडरी से। डिसेबल मतलब होता है जो अपंग है, क्या है मतलब जो गूंगे होते हैं, बहरे होते हैं, उनके लिए अलग से स्कूल बनाया गया, उनके अलग से टीचर्स अपॉइंट किया ताकि वो भी बच्चे स्कूल में जावे, ताकि वो भी स्कूल का आनंद ले सके। तो ये स्कीम लेके आया था उन्होंने 2009-10 में लेके आया था। फिर मॉडल स्कूल स्कीम, तो 2008 में क्या किया था गवर्नमेंट ने मालूम है, to provide quality education at talented children in rural area. तो मॉडल स्कूल स्कीम कहाँ आया था? रूरल एरिया, गाँव खेड़े में आया था। Six thousand model school at benchmark, तो उन्होंने 6000 स्कूल खोला था गाँव गाँव खेड़े में, ओके। तो साढ़े तीन हज़ार school backward blocks through state, मतलब हर स्टेट में खोल दिया। तो ऐसे बता, मतलब ये स्कूल्स खोले ताकि मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, the objective of the scheme are to have at least one good quality senior secondary school in every block. मतलब जैसे जो डिस्ट्रिक्ट है या जिला है या 10 गाँव है, उसमें एक अच्छा स्कूल होना चाहिए जहाँ उनको अच्छी खासा एजुकेशन मिले। फिर इसके बाद साक्षर भारत, तो साक्षर भारत मिशन क्या था मालूम है क्या, 2009 में आया था। एटलीस्ट 80% लिटरेसी रेट, मतलब जो हमारे इंडिया का लिटरेसी रेट 65% था, अब 65 से कितना हो गया, 73% कितना हो गया, मतलब 100 में 73 लोग पढ़े लिखे। अमेरिका में जाएगा 98%, नॉर्वे 100% पढ़ा लिखा, यूरोप 95% पढ़ा लिखा, केरला 100% है। तो पूरा इंडिया को 80% से ज़्यादा प-, पढ़ा लिखा बनाना है, लिटरेट करना है। क्या करना है? तो आने वाले 10 साल में इंडिया 80% हो जाएगा, क्योंकि सब पढ़ रहा है अभी, कोई फालतू नहीं घूम रहा है, सब एजुकेशन में ध्यान दे रहे हैं। और higher and technical education, technical education किसमें, vocational, art, science, commerce, medicine, technology, तो ये भी लेके आ गए। और लास्ट दिया है राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, इसमें क्या था, सेंट्रली स्पॉन्सर स्कीम था, लॉन्च किया था 2013 में, fund-, funding to state higher education institution, जो स्टेट के हायर एजुकेशन है मतलब डिग्री कॉलेज, प्रोफेशनल कॉलेज, वो बच्चे लोग के लिए स्कॉलरशिप प्रोवाइड करने के लिए गवर्नमेंट ने स्कीम लेके आया था। तो हम लोग ने क्या पढ़ा मालूम है क्या, एजुकेशन पढ़ा। क्या पढ़ा? तो उसके रिलेटेड तुमको 7 स्कीम याद करने के और डाल देने का, ठीक है। Thank you. बोल।